Welcome to LearnTogether, मैं हूं संजना और हम लोग इस क्वेश्चन को देख रहे हैं। ये इतिहास का क्वेश्चन है, हिस्ट्री का पार्ट है और इसमें जैसे कि हिस्ट्री का मिक्सअप पार्ट है, हिस्ट्री के सभी पार्ट को इसमें इंक्लूड किया गया है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि ये बिहार शिक्षक भर्ती TGT PGT six to eight के अलावा और भी जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उसके लिए भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को देख लेने के बाद से यहाँ से जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये आप लोगों से नहीं छूटने वाले हैं। तो हम लोग देखते हैं अपने प्रश्न को। प्रश्न जो हमारा है, तो प्रश्न देखने से पहले आप लोग वीडियो देखिएगा, अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि आप लोगों के सारे क्वेश्चंस के कन्फ्यूज़न जो है वो क्लियर हो सके, सारे डाउट जो है वो क्लियर हो सके। तो आते हैं अपने प्रश्न पर। प्रश्न हमारा है यहाँ पर कि जैन धर्म को अंतिम संरक्षण किस राजवंश के शासकों ने दिया? जैन धर्म को अंतिम संरक्षण जो है वो किस राजवंश के शासकों ने दिया? तो क्या बंगाल के पाल ने, बंगाल के सेन ने, गुजरात के चालुक्य या फिर इनमें से कोई नहीं? तो किसने दिया था? तो जैन धर्म को अंतिम संरक्षण जो है वो किस राजवंश के शासकों ने दिया था? तो गुजरात के चालुक्यों ने दिया था। किसने दिया था? गुजरात के चालुक्यों ने दिया था। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान में रखने वाली चीज़ है कि राष्ट्रकूट शासकों ने जैन धर्म को कभी भी संरक्षण प्रदान नहीं किया था। गुजरात के चालुक्य वंश का संस्थापक जो था वो कौन था? वो मूल राज था। कौन था? मूल राज था। गुजरात के चालुक्य वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? वो मूल राज, मूल राज था, ठीक है। और इसने गुजरात के एक बड़े भाग को जीतकर अहिलवाड़ को अपनी राजधानी बनाई थी। किसे अपनी राजधानी बनाई थी? तो अहिलवाड़ को अपनी राजधानी इसने बनाई थी। मूल राज के शासनकाल की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये 942 से लेकर के, कब से लेकर के? तो 942 से लेकर के और 995 के बीच रहा। 942 से लेकर के 995 ईस्वी के बीच में रहा। प्रसिद्ध चोल शासक राजराज प्रथम का मूल नाम क्या था? प्रसिद्ध चोल शासक राजराज प्रथम का मूल नाम क्या था? तो इसका नाम अरिमोली वर्मन था, विजयवर्धन था, रघुवर्मन था या फिर इनमें से कोई नहीं था। इसका नाम क्या था? तो हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि चोल शासक की यहाँ पर बात हो रही है, चोल शासक राजराज प्रथम की। तो चोल वंश का संस्थापक कौन था? चोल वंश का संस्थापक कौन था? तो चोल वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? विजयालय था। कौन था? विजयालय था, ठीक है, विजयालय था। चोल वंश का जो संस्थापक था वो विजयालय था, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि चोल वंश कि अगर हम लोग बात करते हैं कि इसका संस्थापक विजयालय था, तो राजराज प्रथम के बारे में अब हम लोग आते हैं। तो राजराज प्रथम का जो शासनकाल था वो कब से कब तक था? तो राजराज प्रथम का जो शासनकाल था वो नौ सौ पचासी से लेकर के कब से कब तक? तो नौ सौ पचासी से लेकर के एक हज़ार चौदह तक था। नौ सौ पचासी से लेकर के क्या था? एक हज़ार चौदह तक था चोल वंश का चोल वंश में राजराज प्रथम का शासन। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि राजराज प्रथम का वास्तविक नाम क्या था। राजराज प्रथम का वास्तविक नाम क्या था? तो राजराज प्रथम का वास्तविक नाम जो था वो था अरिमोली वर्मन था। क्या था? अरिमोली वर्मन इसका वास्तविक नाम था। और ये जो था परांतक द्वितीय का पुत्र था। किसका पुत्र था? तो परांतक द्वितीय का पुत्र था। और परांतक द्वितीय के बाद सिंहासन पर बैठने के बाद तीस वर्षों तक इसका जो साम्राज्य था वो सर्वाधिक गौरवशाली रहा। और इसने अपने पितामह यानी अपने दादा परांतक प्रथम की रक्त एवं लौह की नीति का पालन करते हुए राजराज की उपाधि ग्रहण की थी। इसने क्या किया था? राजराज की उपाधि ग्रहण की थी। इसका वास्तविक नाम जो था वो क्या था? अरिमोली वर्मन था। निम्न में से किसने भूमि मापने के पैमाने का प्रचलन शुरू किया? भूमि मापने के पैमाने का जो प्रचलन है वो इनमें से किसने शुरू किया था? तो सिकंदर लोदी ने, शेर शाह ने, सिकंदर महान ने या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि भूमि मापने के पैमाने का प्रचलन किसने शुरू किया? तो प्रचलन जो है ये सिकंदर लोदी ने शुरू किया था। किसने? सिकंदर लोदी ने इसका प्रचलन शुरू किया था। और सिकंदर लोदी ने जो प्रचलन शुरू किया था तो इसमें इसका जो पैमाना था वो गज ए सिकंदरी नाम का पैमाना था। किस नाम का? तो गज ए सिकंदरी नाम का पैमाना था, जो कि सिकंदर लोदी के द्वारा इसका प्रचलन शुरू किया गया था। अब इसके बाद अगर ये चीज़ पूछता है कि भूमि माप प्रणाली प्रारंभ किसने की थी, भूमि माप प्रणाली जो है ये किसने प्रारंभ की थी? तो ये शेर शाह ने प्रारंभ की थी। किसने प्रारंभ की थी? शेर शाह ने इसको प्रारंभ किया था, भूमि माप प्रणाली को। लेकिन अगर यहाँ पर ये चीज़ पूछे कि भूमि मापने का आदेश सबसे पहले किसने दिया था, यानी जमीन की पैमाइश करने का सबसे पहला आदेश किसने दिया था, तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने दिया था। किसने? तो अलाउद्दीन खिलजी ने दिया था। लेकिन अगर ये कहा जाए कि सिकंद की भूमि मापने के पैमाने का प्रचलन किसने शुरू किया, तो ये सिकंदर लोदी ने इसका प्रचलन शुरू किया था। किसने? तो सिकंदर लोदी ने इसका प्रचलन शुरू किया था। और इसका जो पैमाना था उसका नाम क्या था? तो गज ए सिकंदरी इसका नाम था।
टोडरमल का पूर्वगामी किसे कहा जाता है? टोडरमल का पूर्वगामी किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि टोडरमल का पूर्वगामी महमूद गवां को कहा जाता है, मुर्शिद कुली खां को कहा जाता है, महमूद शाह बहमनी को कहा जाता है, या इनमें से कोई नहीं। टोडरमल का पूर्वगामी किसे कहा जाता है? तो इसे हम लोग देखेंगे कि टोडरमल का पूर्वगामी जो है ये महमूद गवां को कहा जाता है। किसे? महमूद गवां को टोडरमल का पूर्वगामी कहा जाता है। अब एक चीज़ और हम लोग देखेंगे कि टोडरमल कौन थे? तो टोडरमल अकबर के नवरत्नों में से एक और ये अकबर के वित्त मंत्री थे। अकबर के क्या थे? ये वित्त मंत्री थे। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि टोडरमल का वास्तविक नाम क्या था। टोडरमल का वास्तविक नाम क्या था? तो इनका वास्तविक नाम अल्टंडन था। क्या था? अल्टंडन जो था ये इनका वास्तविक नाम था। इसके बाद अगर देखा जाए तो टोडरमल क्यों प्रसिद्ध है? तो टोडरमल ने अकबर के मुगल साम्राज्य की राजस्व प्रणाली को नई व्यवस्था दी थी, इसलिए टोडरमल जो है ये प्रसिद्ध है। निम्न में से किसने जनता को चार सूत्रीय संदेश स्वधर्म, स्वराज, स्वदेशी और स्वभाषा दिया? निम्न में से किसने जनता को चार सूत्रीय संदेश स्वधर्म, स्वराज, स्वदेशी और स्वभाषा दिया? तो इसमें हम लोग देखेंगे कि ये क्या ब्रह्म समाज था, आर्य समाज था, वेद समाज था या फिर देव समाज था, इनमें से कौन सा था? तो ये जो था आर्य समाज था। ये कौन सा था? तो ये आर्य समाज था, ऑप्शन बी आर्य समाज था। अब हम लोग देखेंगे कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई। तो आर्य समाज की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी 1875 ईस्वी में। आर्य समाज की स्थापना कब हुई? तो 1875 ईस्वी में हुई। और कहाँ पर हुई? तो बम्बई में हुई। कहाँ पर हुई थी? बम्बई में हुई थी, ठीक है। लेकिन हाँ, लेकिन इसमें ये देखेंगे कि ये किसकी प्रेरणा से हुई थी। अगर ये चीज़ पूछ दे कि आर्य समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा से हुई थी, तो 1875 में बम्बई में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई थी, लेकिन ये मथुरा के स्वामी विरजानंद की प्रेरणा से की गई थी। मथुरा के स्वामी विरजानंद की प्रेरणा से स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना 1875 में बम्बई में की थी। अब हम लोग ये देखेंगे कि इसकी स्थापना क्यों हुई थी। तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने जातिवाद का विरोध करने के लिए, विधवा पुनर्विवाह का समर्थन करने के लिए और भारत में महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए आर्य समाज की स्थापना की थी। आर्य समाज का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? तो दिल्ली में है। आर्य समाज का पहला मुख्यालय मुंबई में था और 1877 में आर्य समाज का मुख्यालय जो था इसे लाहौर में स्थानांतरित किया गया था।
परैया का अर्थ क्या है? क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? परैया का अर्थ क्या है? अछूत, ब्राह्मण, क्षत्रिय या फिर वैश्य। तो परैया का अर्थ जो है ये क्या है? अछूत है। क्या है? अछूत। तो सही जवाब ऑप्शन ए। रजिया सुल्तान को सत्ताच्युत करने में निम्न में से किसका हाथ था? तो सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? तो ये तुर्कों का हाथ था, अफगानों का था, मंगोलों का था या फिर अरबों का था, किसका था? तो इसमें जो हाथ था ये किसका था? तुर्कों का हाथ था। किसका था? तुर्कों का हाथ था। तुर्कों के कारण ही रजिया को अपने सुल्तान पद से हाथ धोना पड़ा। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि रजिया सुल्तान जो थी वो किसकी उत्तराधिकारी थी? तो ये इल्तुतमिश की उत्तराधिकारी थी और ये भारत की प्रथम महिला मुस्लिम शासिका थी। यानी प्रथम मुस्लिम महिला शासिका की अगर हम लोग बात करें तो ये कौन थी? रजिया सुल्तान थी। और ये किसकी उत्तराधिकारी थी? तो इल्तुतमिश की उत्तराधिकारी थी। इसके बाद अगर देखा जाए तो रजिया का जो शासनकाल है वो कब से कब तक है? तो ये 1236 से लेकर के 1240 तक, 1236 से लेकर के 1240 तक जो है ये रजिया का शासनकाल माना जाता है। और इसके बाद हम लोग देखेंगे तो दिल्ली दरबार पर शासन करने वाली ये एकमात्र महिला शासिका थी, ठीक है। और इसके बाद इन्हों इन्हें अपने शासनकाल में बहुत से बाधाओं का सामना भी करना पड़ा था। बहमनी साम्राज्य का कितने राज्यों में विभाजन हुआ था? तो ये कितने राज्यों में हुआ था? दो, चार, दो, तीन, चार या पाँच। कितने राज्यों में बहमनी साम्राज्य का विभाजन हुआ था? तो बहमनी साम्राज्य का विभाजन जो है ये पांच भागों में हुआ था। कितने भागों में हुआ था? पांच भागों में हुआ था, जिसमें हम लोग देखेंगे कि गोलकुंडा, बीजापुर, बीदर, बिरार और अहमदनगर था। तो इसमें गोलकुंडा, बीजापुर, बीदर और बिरार, अहमदनगर राज्यों का क्या हुआ था? उदय हुआ था। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि बहमनी साम्राज्य का जो विघटन हुआ था ये कब हुआ था? तो ये 1518 ईस्वी में हुआ था। बहमनी साम्राज्य का विघटन जो है ये कब हुआ था? तो ये 1518 ईस्वी में हुआ था, जिसके फलस्वरूप पांच नए राज्यों का उदय हुआ। बहमनी साम्राज्य के बारे में हम लोग जानते हैं कि बहमनी जो साम्राज्य था इसका शासनकाल कब से कब तक रहा? तो बहमनी साम्राज्य का जो शासनकाल था ये 1347 से लेकर के 1518 तक रहा। कब से कब तक? तो 1347 से लेकर के 1518 तक ये बहमनी साम्राज्य का शासनकाल रहा। इसकी स्थापना 3 अगस्त तेरह को, 3 अगस्त 1347 को एक तुर्क अफगान सूबेदार अलाउद्दीन बहमन शाह ने की थी। किसने की थी? तो अलाउद्दीन बहमन शाह ये तुर्क अफगान सूबेदार थे और ये दक्षिण भारत का एक मुस्लिम राज्य था, एक इस्लामी राज्य था। दक्कन का ये एक क्या था? इस्लामी राज्य था और इसकी स्थापना 3 अगस्त 1347 को एक तुर्क अफगान सूबेदार अलाउद्दीन बहमन शाह ने की थी। और उस समय इसका जो प्रतिद्वंदी हिंदू राज्य था वो कौन सा था? तो वो विजयनगर साम्राज्य था। और इसका विघटन 1518 ईस्वी में हो जाता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है? गोलकुंडा, बीजापुर, बीदर और बिरार, अहमदनगर जैसे नए राज्यों का उदय होता है। निम्न में से किसने विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता की संज्ञा दी थी? तो वो कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे, रविंद्रनाथ टैगोर थे, महात्मा गांधी थे या फिर अरविंद घोष थे? तो आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन में आध्या आंदोलन का आध्यात्मिक पिता की संज्ञा रविंद्रनाथ विवेकानंद को सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। तो सुभाष चंद्र बोस ने विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता की संज्ञा दी थी। निम्नलिखित में से किस एक ने वर्ष 1916 में लखनऊ में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? किसने अध्यक्षता की थी 1916 की? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये कौन थी? एनी बेसेंट, लाला लाजपत राय, मोतीलाल नेहरू या फिर अंबिका चरण मजुमदार, इनमें से कौन? तो अंबिका चरण मजुमदार थे। कौन थे? अंबिका चरण मजुमदार, जिन्होंने वर्ष 1916 के लखनऊ में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। 1916 एक और चीज़ के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर के रहूँगा। 1916 में ही नरमपंथी और गरमपंथी क्या हुए थे? एक साथ मिल करके और सभा किए थे। अकबर के दरबार में संगीत के द्वारा दीपक राग की स्थापना किसने की थी? तो दीपक राग की स्थापना की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये किसने की थी? तो ये बैजू बावरा ने की थी, तानसेन ने की थी, स्वामी हरिदास ने की थी या फिर बीरबल ने की थी। किसने की थी? तो दीपक राग की स्थापना अकबर के दरबार में तानसेन ने की थी। किसने की थी? तानसेन ने की थी। और इसके साथ ही हम लोग देखते हैं कि तानसेन अकबर के काल के सर्वश्रेष्ठ संगीतज्ञ थे, ठीक है। और तानसेन का प्रारंभिक नाम जो था वो रामतनु पांडे था। क्या था? रामतनु पांडे था, ठीक है। रामतनु पांडे जो था ये तानसेन का प्रारंभिक नाम था। तानसेन जो थे ये ध्रुपद गायन शैली के महान संगीतकार थे। ध्रुपद गायन शैली के क्या थे? महान संगीतकार थे और ये वृंदावन के महान संगीतज्ञ स्वामी हरिदास के शिष्य भी थे। लोकसभा का सर्वमान्य निर्वाचन किस वर्ष हुआ था? तो सर्वमान्य निर्वाचन जो है ये क्या 1948 में हुआ, 1948 दोबारा दे दिया है, 1950 या फिर उन्नीस सौ बावन में हुआ, कब हुआ था? तो लोकसभा का सर्वमान्य निर्वाचन जो हुआ था ये कब हुआ था? सर्वमान्य निर्वाचन उन्नीस सौ बावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में लोकसभा का सर्वमान्य निर्वाचन हुआ था। तो यहाँ पर हम लोग इसके बारे में कुछ तथ्यों को देखते हैं, जैसे कि भारत में जो आम चुनाव हुआ था आज़ादी के बाद पहली बार, आज़ादी के बाद पहली बार जो आम चुनाव हुआ था वो कब हुआ था? तो वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, यानी कि 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन के बीच में क्या हुआ था? आम चुनाव हुआ था। और ये आज़ादी के बाद का पहला आम चुनाव था। तो लोकसभा का सर्वमान्य निर्वाचन किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। छत्तीसगढ़ का गांधी किसे कहा जाता है? यहाँ पर क्या बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ का गांधी जो है ये किसे कहा जाता है? तो ये चंदूलाल चंद्राकर को, हरि ठाकुर को, सुंदरलाल शर्मा को या फिर खूबचंद बघेल को, किसे कहा जाता है? तो ये सुंदरलाल शर्मा को कहा जाता है। किसे? सुंदरलाल शर्मा को कहा जाता है। सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव ने किसे पराजित किया था? सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव ने किसे पराजित किया था? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इसने किसे पराजित किया था। तो अवध के नवाब वाजिद अली शाह को, बंगाल के नवाब अलीवर्दी खां को, बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था। तो प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को कब हुआ था? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था, ठीक है। और ये मुर्शिदाबाद के दक्षिण में 22 मील दूर नदिया जिले में भागीरथी नदी के किनारे प्लासी नामक स्थान पर हुआ था। तो सिंपल सा बात हमें याद रखना है कि 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी नामक स्थान पर क्या हुआ था? प्लासी का युद्ध हुआ था।
ये युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? तो अंग्रेजों और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच में हुआ था, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नेतृत्व जो था वो रॉबर्ट क्लाइव कर रहा था। कौन कर रहा था? रॉबर्ट क्लाइव कर रहा था। तो इसमें हम लोगों को देखना है कि रॉबर्ट क्लाइव ने किसे पराजित किया था। तो जिससे युद्ध लड़ेगा उसे ही पराजित करेगा। तो युद्ध किससे लड़ रहा था? तो बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला से। तो इसने किसे पराजित किया? बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को पराजित किया। सही जवाब है ऑप्शन सी। निम्न में से कौन महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद के पिता थे? तो चंद्रशेखर आज़ाद के पिता कौन थे? विशाखनाथ विश्वनाथ दत्त थे, रामकृष्ण परमहंस थे, सीताराम तिवारी थे या फिर नरेंद्र नाथ तिवारी थे, इनमें से कौन थे? तो हम लोग देखेंगे कि महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद के जो पिता थे वो कौन थे? सीताराम तिवारी थे। कौन थे? सीताराम तिवारी थे। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि सीताराम तिवारी जो थे वो इनके पिता थे। अगला है यहाँ पर कि इनके बारे में हम ये जान लें कि चंद्रशेखर आज़ाद ने 27 फरवरी 1931 को, 27 फरवरी 1931 को क्या किया था? स्वयं को गोली मार लिया था, जिस एक पार्क में, तो जिस पार्क को हम लोग चंद्रशेखर आज़ाद पार्क के नाम से जानते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म स्थान जो है वो भाभरा में है, जो अब आज़ाद नगर के नाम से जाना जाता है। चंद्रशेखर आज़ाद हमेशा एक लाइन कहा करते थे, उनका नारा जो था वो क्या था कि दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, हम आज़ाद हैं और आज़ाद ही रहेंगे। तो ये चंद्रशेखर आज़ाद का कहना था। सूरत की फूट 1907 के बाद कांग्रेस किसके हाथों में आ गई? सूरत में 1907 में कांग्रेस में जो फूट पड़ी थी उसके बाद कांग्रेस किसके हाथों में आ गई? नरम दल वाल, गरम दल वालों के, नरम दल वालों के, उग्रवादियों के, या फिर निष्क्रिय हो गई थी? क्या हो गया था? तो हम लोग देखेंगे कि 1907 के सूरत अधिवेशन के बाद जो कांग्रेस थी वो नरम दल वालों के हाथ में आ गई थी, नरम दल वालों के हाथ में आ गई थी। तो हम लोग जैसे कि देखेंगे कि 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था वो सूरत में हुआ था, इस कारण से इसे सूरत अधिवेशन के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर कांग्रेस जो है ये दो भागों में विभक्त हो गई, नरम दल और गरम दल, दो दलों में ये बट गई। तो इसी को हम लोग सूरत विभाजन भी कहते हैं। तो 1907 का सूरत विभाजन इसे ही कहते हैं, क्योंकि कांग्रेस जो थी ये दो भागों में बट गई थी, नरम दल और गरम दल में। 1907 में कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने की थी। किसने की थी? तो रास बिहारी घोष ने इसकी अध्यक्षता की थी। ठीक है, किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके किंतु उनसे अलग होकर एक आमूल परिवर्तनवादी आंदोलन जिसका नाम आत्मसम्मान आंदोलन था, चलाने वाले कौन थे? आत्मसम्मान आंदोलन जो है ये चलाने वाले कौन थे? तो ये पी त्यागराज सेठी थे, छत्रपति शाहू महाराज थे, ईवी रामास्वामी नायर थे या फिर ज्योतिबा फुले थे, कौन थे? तो इसमें हम लोग देखेंगे कि इसका सही जवाब जो होगा वो क्या होगा, ईवी रामास्वामी नायर थे। कौन थे? ईवी रामास्वामी नायर थे। ईवी रामास्वामी नायर ने एस रामनाथन के साथ, एस रामनाथन के साथ कब? तो 1925 में, 1925 में आत्मसम्मान आंदोलन शुरू किया था। कौन सा आंदोलन? तो आत्मसम्मान आंदोलन इन्होंने शुरू किया था। ये तमिलनाडु के एक अत्यधिक प्रभावशाली व्यक्ति थे और इनका जो आंदोलन था ये मूल रूप से समाज में पिछड़ी जातियों के आत्मसम्मान के लिए लड़ाई था। उत्तरांचल में सम्राट अशोक का एक शिलालेख कहाँ स्थित है? उत्तरांचल में सम्राट अशोक का एक शिलालेख है जो कि कहाँ स्थित है? तो ये देवप्रयाग में है, कालसी में है, केदारनाथ में है या फिर ऋषिकेश में है, कहाँ पर है? तो ये जो शिलालेख है ये कहाँ है? कालसी में स्थित है। कहाँ पर? कालसी में। कालसी जो है ये कहाँ पर है? तो उत्तराखंड राज्य के देहरादून जिले में स्थित है। उत्तराखंड राज्य के देहरादून जिले में स्थित एक गांव है कालसी और ये यमुना नदी के किनारे पर बसा एक ऐतिहासिक स्थल है जहां से मौर्य सम्राट अशोक के अभिलेख मिले हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मोहनजोदड़ो की सबसे विशाल इमारत मानी जाती है? तो मोहनजोदड़ो की सबसे विशाल इमारत कौन सी मानी जाती है? तो ये क्या है? विशाल स्नानागार है, विशाल अन्नागार या धन्ना कोठार है, सभा भवन है या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो मोहनजोदड़ो की जो सबसे विशाल इमारत मानी जाती है वो है विशाल अन्नागार या धन्ना कोठार। क्या है? विशाल अन्नागार है या फिर धन्ना कोठार है। अवध में विद्रोह फूटा इसलिए नहीं कि उस प्रदेश का विलय किया गया, अपितु इसलिए कि तालुकेदारों के साथ बहुत कठोर व्यवहार किया गया। यह कथन निम्न में से किसका है? तो ये कथन जो है ये किसका है? तो हेनरी लॉरेंस का है, टी आर होम्स का है, डिजराइली का है या फिर पी ई रॉबर्ट्स का है। ये कथन जो है ये किसका है? तो ये कथन किसका है? तो टी आर होम्स का है। किसका है ये कथन? टी आर होम्स का ये कथन है। तो इस सेशन में हम लोग इतना ही रहने देते हैं।
इसके आगे के क्वेश्चंस को नेक्स्ट सेशन में हम लोग देखेंगे और इसके पहले जो भी क्वेश्चन करवाए गए हैं तो उससे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जा कर के आप लोग देख लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन को किया, उससे जो भी क्वेश्चन और बनने वाले थे उन क्वेश्चन को भी यहाँ पर किया। तो आप लोग इस वीडियो को एक दो बार देखिएगा जिससे कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और पेन कॉपी पर इसे लेकर के नोट कर लीजिएगा। जो भी चीज़ें नहीं लगे उस चीज़ों को पेन कॉपी लेकर के क्या करना है, नोट कर लेना है। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।